Hello students, welcome to Mishra classes. आज का हमारा टॉपिक है Blood. Blood Part 2, क्योंकि पार्ट 1 Blood का पार्ट 1 हम पहले से डिस्कशन कर चुके हैं। जिसको देखना है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक, आप देख सकते हैं वहाँ से जाके। तो ये Blood का पार्ट 2 है। देखिए Blood जो है वो 2 पार्ट में डिवाइडेड है, पहला है Plasma और दूसरा है कार्पसल्स। जो Plasma होता है ये Blood का लिक्विड पार्ट होता है और ये 55% ऑफ द Blood होता है। और जो कार्पसल्स है ये Blood का सॉलिड पार्ट होता है और ये 45% होता है Blood का। जो कार्पसल्स है ये 3 पार्ट्स में डिवाइड है, red blood cells, white blood cells और Platelets. आप कार्पसल्स को सेल्स भी कह सकते हैं, सेल्स और कार्पसल्स दोनों एक ही हैं, कणिकाएं या कोशिकाएं। अब देखिए पहले Plasma देख लेते हैं, उसके बाद में कार्पसल्स पर आते हैं। Plasma आप पहले बता चुके हैं कि ये Blood का जो है लिक्विड पार्ट है और 55% ऑफ द Blood है। तो देखिए अगर Blood में से, आप देखिए Plasma क्या है, Plasma क्या है, अगर Blood में से, Blood से माइनस rbc कर दें, यानी कि अगर Blood से, हमारे खून से या रक्त से rbc लाल रुधिर कणिकाओं को निकाल दिया जाता है तो बचा हुआ पार्ट जो होता है वो Plasma कहलाता है। हमारे रक्त से लाल रुधिर कणिकाओं को या लाल रुधिर कोशिकाओं को निकाल दिया जाए तो जो बचा वाला पार्ट होता है उसको कहते हैं Plasma। Plasma का कलर कैसा होता है, तो Plasma का कलर होता है लाइट येलो। लाइट येलो हमने कहा था कि अगर कहीं से भी ऑर्गन में या कहीं भी अपने आपकी बॉडी में कहीं से भी कलर की बात आती है तो आप समझ जाइए वहाँ पर उसके पीछे कलरिंग पिगमेंट है। तो यहाँ पर लाइट येलो है तो लाइट येलो किस पिगमेंट के कारण है ये मैं आपको बता देती हूँ। तो ये मैंने आपको लीवर में बताया था कि एक बिलीरुबिन नामक पिगमेंट होता है जो कि लीवर में हमेशा बनता रहता है और उस बिलीरुबिन पिगमेंट का जो कलर होता है वो येलो होता है और यही लाइट येलो कलर जो है Plasma का होता है। तो इसके पीछे जो पिगमेंट काम कर रहा है वो, वो बिलीरुबिन है। जिसने वो लीवर वाला वीडियो नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन में जा करके वो वीडियो देख सकता है। तो देखिए Plasma का जो कलर है वो लाइट येलो है। अब Plasma में देखिए जो 55% है Blood का उसमें क्या-क्या पाया जाता है, तो इसमें 90% वाटर पाया जाता है, 6 टू 8% प्रोटीन पाया जाता है। 6 टू 8% प्रोटीन, कौन-कौन से प्रोटीन उसमें, फाइब्रिनोजन, ग्लोब्यूलिन्स एंड एल्ब्यूमिन्स, ये प्रोटीन्स उसमें पाए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट कुछ प्रोटीन्स हैं जो उसमें Plasma में पाए जाते हैं। फाइब्रिनोजन प्रोटीन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्या करता है, ये हमारा Blood क्लॉटिंग में काम आता है। Blood क्लॉटिंग मतलब रक्त का थक्का जमने में मदद करता है। अगर कहीं भी आपको बॉडी में कहीं से कट लगता है तो देखिए वहाँ पर तुरंत जो है क्लॉटिंग बनने लगती है और जल्दी से वो क्लॉटिंग बन जाती है। वो किसकी वजह से होता है, वो, वो फाइब्रिनोजन प्रोटीन की वजह से होता है जो रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है।
और ग्लोबुलिन एंड एल्ब्यूमिन भी इंपॉर्टेंट प्रोटीन्स हैं। इसके अलावा देखिए मिनरल्स, ग्लूकोज, अमीनो एसिड और लिपिड भी बहुत कम मात्रा में Plasma में पाए जाते हैं। अब देखिए अगर Plasma में से फाइब्रिनोजन प्रोटीन निकाल दिया जाए, फाइब्रिनोजन प्रोटीन अभी हमने आपको बताया था कि वो Blood क्लॉटिंग में हेल्प करता है या रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। तो अगर Plasma से फाइब्रिनोजन प्रोटीन को अलग कर दिया जाए, Plasma में से हमने फाइब्रिनोजन प्रोटीन को हटा दिया, तो जो बचा वाला पार्ट होता है उसको हम लोग बोलते हैं सेरम। Plasma में से हमने कौन सी प्रोटीन हटाई? फाइब्रिनोजन प्रोटीन। किसमें काम आती है? रक्त का थक्का बनाने में। और फाइब्रिनोजन प्रोटीन, Blood क्लॉटिंग वाले प्रोटीन हमने हटा दिया तो बचा हुआ पार्ट क्या कहलाता है? सेरम। अब देखिए रेड Blood सेल्स यानी कि लाल रुधिर कणिकाएं या लाल रुधिर कोशिकाएं, इसका दूसरा नाम होता है एरिथ्रोसाइट्स। दूसरा नाम इसका होता है एरिथ्रोसाइट्स। हम लोग इसको लाल रुधिर कणिकाएं कहते हैं, लेकिन अगर साइंस की लैंग्वेज में देखा जाएगा तो इसको एरिथ्रोसाइट्स ही कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। Formation of erythrocytes is called erythrocytopoiesis. तो लाल रुधिर जो कोशिकाएं हैं, देखिए इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर जगह ये पूछा जाता है, किसी भी एग्जाम हो या कहीं भी, हर जगह पूछा जाता है। तो देखिए लाल रुधिर कोशिकाओं का या रेड Blood सेल्स का फॉर्मेशन कहाँ होता है, इसका निर्माण कहाँ होता है? तो लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण बोन मेरो यानी कि अस्थि मज्जा में होता है। इसका निर्माण अस्थि मज्जा यानी कि बोन मेरो में होता है। अगर किसी का किसी का बोन मेरो नहीं है तो उस, इसका मतलब है कि उसमें रेड Blood सेल्स नहीं बन पाएंगी। अब देखिए इनका जो लाइफ स्पेन है वो कितना होता है, ये 20 से 120 डेज होता है, 20 से 120 दिन तक इनका जीवन काल होता है। वैसे तो जीवन काल इनका 120 दिन ही माना गया है, लेकिन कहीं कहीं एनसीईआरटी की बुक में आपको 20 से 120 दिन मिल जाएगा। अब देखिए rbc बनती कहाँ है, तो बोन मेरो में यानी कि अस्थि मज्जा में बनती हैं। इनका जीवन काल कितना होता है, 120 दिन होता है। और ये ब्रेक डाउन यानी कि मरती कहाँ है, तो ये लीवर या स्प्लीन में मरती हैं। इनकी डेथ कहाँ होती है, लीवर में या फिर स्प्लीन में होती है। और क्योंकि लीवर और स्प्लीन में इनकी डेथ होती है इसलिए इनको ग्रेव यार्ड ऑफ rbc कहा गया है। किसको? Grave yard of RBC liver को कहा गया है। ग्रेव यार्ड ऑफ rbc किसको कहा गया है? लीवर को कहा गया है। और स्प्लीन जो होता है वो Blood बैंक ऑफ rbc. देखिए लीवर और स्प्लीन दोनों को ही ग्रेव यार्ड ऑफ rbc कहा गया है, क्योंकि लीवर में भी मरती हैं कोशिकाएं और स्प्लीन में भी मरती हैं, तो दोनों ऑप्शन आपके सही हैं। और स्प्लीन को Blood बैंक ऑफ rbc कहा गया है। क्यों?
क्योंकि जब भी rbc की कमी होती है, कमी कब होती है ये आपको बाद में बताएंगे, लेकिन जब भी rbc की कमी होती है तो स्प्लीन क्या करता है कि उसकी ज़रूरतों को पूरा करता है। तो ये स्प्लीन को Blood बैंक ऑफ rbc कहा गया है और Liver और स्प्लीन को ग्रेव यार्ड ऑफ rbc कहा गया है। अब देखिए rbc के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा rbc किस में होती है? सबसे ज़्यादा rbc तो होती है ऊँट में। rbc सबसे ज़्यादा किस में होती है? तो सबसे ज़्यादा rbc ऊँट में होती है। सबसे कम rbc किस में होती है? तो सबसे कम rbc कुत्ते में या फिर मेंढक में होती है। स्मॉलेस्ट rbc, सबसे छोटी रक्त लाल रुधिर रक्त कणिकाएं किसमें होती हैं? तो कस्तूरी मृग या मस्क डियर में होती हैं। लार्जेस्ट rbc की बात करें, सबसे बड़ी लाल रुधिर कणिकाएं किसमें होती हैं? तो एम्फीबियन या प्रोटियस में ये होती हैं। एडल्ट मैन में अगर हम बात करें रेड Blood सेल्स की, तो एडल्ट मैन में 5 to 6 million red Blood cells मिल जाते हैं। और एडल्ट वुमेन में बात करें तो 4.5 से 5 मिलियन तक रेड Blood सेल्स मिल जाते हैं। जब हमने Blood के बारे में पढ़ाया था तो आपको ये बताया गया था कि जो मेल हैं उनकी तुलना में फीमेल का जो Blood होता है वो कम होता है। क्यों होता है? क्योंकि उनमें rbc कम होती है। वुमेन्स में मेल की अपेक्षा rbc कम होती है, इसलिए Blood भी उनमें कम होता है और भार भी तो कम होता है, क्योंकि आपकी बॉडी वेट का 7% ही तो आता है आपका Blood. अब देखिए फंक्शन, अब देखते हैं rbc का, rbc के फंक्शंस के बारे में। तो rbc का फंक्शन क्या है? लाल रुधिर रक्त कणिकाओं का फंक्शन क्या है ये देखते हैं। It help in transportation of gases. Oxygen is transportation by the respiratory pigment called haemoglobin. अब देखिए इसका फंक्शन क्या होता है कि ये हमारे शरीर में ऑक्सीजन को पहुंचाता है और कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों के द्वारा बाहर निकालता है। तो ये इसका काम है, यानी कि पूरे शरीर में जो है ऑक्सीजन यही पहुंचा रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड पूरे शरीर से यही बाहर निकाल रहा है। अब देखिए अगर हम हीमोग्लोबिन की बात करें तो हीमोग्लोबिन पिगमेंट है जिसकी वजह से लाल रुधिर कणिकाओं का जो रक्त है वो लाल है। क्यों है? क्योंकि हीमोग्लोबिन काम कर रहा है, उसमें जो ग्लोबिन नामक प्रोटीन है उसी की वजह से उसका जो कलर है वो रेड है। अब देखिए हीमोग्लोबिन में, हीमोग्लोबिन अगर हीमोग्लोबिन के साथ अगर कार-, कार्बन मोनोऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है और ऑक्साइड है, तो सबसे ज़्यादा ये किसके साथ क्रिया करेगा? तो सबसे ज़्यादा ये क्रिया करेगा सबसे पहले कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड के पास, और उस लास्ट में ये ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है। यानी कि इसकी क्रिया करने की सबसे ज़्यादा जो क्षमता है वो कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ है।
अगर एक बंद कमरे में कोई एक इंसान हो, बंद कमरे में कोई इंसान हो और वो अंगीठी जला ले, तो बंद कमरे में अगर अंगीठी जलती है तो उससे जो है कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। और जब कार्बन मोनोऑक्साइड वहाँ पर होता है तो हीमोग्लोबिन जो है कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड से अभिक्रिया कर लेता है और उसके उसके रिएक्शन के बाद वहाँ पर टॉक्सिक गैस बनने लगती है, एक जहरीली गैस बनने लगती है। और जब कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करता है तो उसमें जो है tissue सारे जो होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। और जब tissue नष्ट हो जाते हैं तो इंसान की मृत्यु हो जाती है। इसीलिए कार्बन मोनोऑक्साइड जब एचबी के साथ क्रिया कर लेता है, अभिक्रिया कर लेता है, तो इसको साइलेंट किलर भी कहा जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड को साइलेंट साइलेंट किलर भी कहा जाता है क्योंकि ये साइलेंटली किसी को मार सकता है। तो ये बहुत खतरनाक है, तो इसलिए कहते हैं कि ऑक्सीजन आना ज़रूरी है, कमरा बंद करके कभी ऐसे काम नहीं करने चाहिए। अब देखिए हीमोग्लोबिन जो होता है वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है और तब ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, जिसकी वजह से इसका कलर क्या होता है, रेड होता है। हीमोग्लोबिन का जो कलर होता है ये रेड होता है। क्यों होता है? क्योंकि ऑक्सीजन के साथ ये क्रिया करता है और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, इसलिए रेड होता है इसका कलर। अब देखिए एक हीमोग्लोबिन बराबर कितना होता है? एक हीमोग्लोबिन बराबर होता है 1.34 मिलीलीटर ऑक्सीजन, 1.34। rbc का कार्य आप पहले से पढ़ चुके हैं, शरीर की हर कोशिका में ऑक्सीजन पहुंचना एवं कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना rbc का काम होता है। rbc सोते समय 5% कम हो जाता है और जब लोग, जो लोग 4200 मीटर की ऊंचाई पर होते हैं उनकी rbc में 30% की वृद्धि हो जाती है, 30% की वृद्धि हो जाती है, क्योंकि ऊंचाई पर जाने पर हमारे, हमें ऑक्सीजन लेने में प्रॉब्लम होती है, हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। और जब हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है तो जो वृक्क होता है वो एरिथ्रोट्रोपिन हार्मोन को वृद्ध, को rbc की संख्या बढ़ाने के लिए उत्तेजित करता है और तो तब हमें जब O2 की कमी होती है तो rbc की संख्या ज़्यादा मात्रा में बनने लगती है। तो ये वृक्क काम करता है एरिथ्रोट्रोपिन हार्मोन के द्वारा। तो जब भी हमारे जो हमें जब ऑक्सीजन कम मिलती है तब हमारे rbc में वृद्धि होने लगती है। अब देखिए लाल रुधिर जो कणिकाएँ होती हैं उनकी कमी से, लाल रक्त कणिकाएँ यानी कि rbc की कमी से होने वाली बीमारी कौन सी है? तो rbc की जब कमी होती है तो लोगों में अनीमिया हो जाता है और जॉन्डिस हो जाता है। जॉन्डिस हम पहले भी आपको लीवर में बता चुके हैं कि कैसे होता है। जब rbc ज़्यादा मात्रा में बनने लगती है और ज़्यादा मात्रा में वो टूटती हैं, यानी कि उनकी डेड होती है और वो लीवर में जाके इकट्ठा होती हैं, तो वहाँ से जो बिलीरुबिन नामक जो हार्मोन, जो बिलीरुबिन नामक पिगमेंट होता है वो ज़्यादा मात्रा में बनना लगता है, जिसकी वजह से जॉन्डिस नामक बीमारी होती है। और एनीमिया और जॉन्डिस दोनों Blood की कमी होने की वजह से भी ये बीमारी होती है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। आगे की क्लास में हम पढ़ेंगे white blood cells and platelets, इसलिए आप आगे की क्लास ज़रूर देखें। Thank you.